नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। यूं तो बिहार में लोक आस्था का महापर्व छठ शांतिपूर्ण संपन्न हो गया है, लेकिन बिहार में छठ में 40 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई है। ये आंकड़े चौंकाने वाले हैं क्योंकि सरकार के तमाम एहतियात या फिर जो भी सुरक्षा के इंतजाम किए गए थे नदी और घाटों में, उसके बावजूद भी इतने लोग सिर्फ डूब करके अपनी जान गंवाई है। लोक आस्था के महापर्व छठ के समाप्त होने के बाद आंकड़े सामने आ गए हैं। इसके मुताबिक बिहार में 40 लोगों की छठ के दौरान डूबने से मौत हुई है। सहरसा और पूर्णिया में 5-5 लोगों की मौत हुई, जबकि सुपौल और भागलपुर में 3-3 लोगों की मौत हुई है। कटिहार में 2 और जमुई बांका में 1-1 की जान गई है। मृतकों में 17 बच्चे शामिल हैं, किशोर व युवा, जबकि 4 लड़कियां भी शामिल हैं। पूर्णिया में एक ही परिवार के 3 बच्चों की भी मौत की खबर सामने आई है। समस्तीपुर में 6, मुजफ्फरपुर में 3 और मधुबनी में 1 की जान गई है। रोहतास में 3, कैमूर में 2, जबकि बेगूसराय और शेखपुरा जिले में एक-एक लोगों की जान गई है। वहीं पटना के गौरीचक में भी 3 लोगों की जान चली गई। सलखुआ प्रखंड में 2 तथा सिमरी, बख्तियारपुर, महिसी व नवहट्टा प्रखंड में एक-एक बच्चे की मौत हो गई। मृतकों में 4 लड़की और 1 लड़की शामिल हैं। सुपौल में 2 लड़की और 1 लड़की की जान चली गई। पूर्णिया में डूबने वाले में 3 लड़की और 2 लड़कियां शामिल हैं, जिनमें कस्बा नगर परिषद के गोदक्षी कोसी धार में छठ घाट पर बीते रविवार को दोपहर नहाने के दौरान डूबने से एक ही परिवार के 3 बच्चों की मौत हो गई। तीनों आपस में चचेरा फुफेरे भाई थे। धमदाहा थाना क्षेत्र के चंदरही के गांव में घाट की सफाई के दौरान पैर फिसलने से 10 वर्षीय निधि की मौत हो गई, जबकि कटिहार में डूबने से 3 की मौत हुई है। कंदवा में रीगा नदी में पच्चीस वर्षीय युवक और कोढ़ा थाना क्षेत्र के गिडावाड़ी बस्ती में पहले अर्घ्य के दौरान बैरिकेटिंग पार कर गहरे पानी में जाने से 11 वर्षीय बच्चे की डूबने से मौत हो गई, जबकि बरारी थाना क्षेत्र के विशनपुर पंचायत के बकिया रानीचक काली मंदिर के पास छठ घाट बनाने के दौरान 15 वर्षीय किशोर प्रिंस कुमार के डूबने से मौत हो गई, जिसका शव आज बरामद हुआ है। समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, मधुबनी और सीतामढ़ी जिले में भी डूबने की घटनाओं से अफरा तफरी मची रही। समस्तीपुर में 6, मुजफ्फरपुर में 3 और मधुबनी में 1 की डूबने से मौत हुई है। सीतामढ़ी में बागमती की उपधारा में डूबकर एक युवक लापता है, जबकि समस्तीपुर के मोरवा में वरुणा पुल के निकट घाट बनाने के दौरान बीते रविवार को नून नदी में डूबने से बलबीरा निवासी वीरेंद्र कुमार शर्मा के पुत्र विशाल कुमार जिनकी उम्र 18 साल है, जबकि सुरेंद्र कुमार शर्मा के संतोष कुमार के बेटे 16 साल की मौत हो गई है। वहीं सोमवार सुबह मोड़वा दक्षिणी पंचायत में तालाब में नहाने के दौरान सराय रंजन के जितवारपुर कुमीरा निवासी विश्वनाथ पासवान के बेटे उदित कुमार, जिसकी उम्र 16 साल थी, उसकी भी मौत हो गई है। उधर विभूतिपुर के केराई में छठ घाट बनाने के दौरान बैती नदी में डूबने से अमित कुमार की मौत हो गई है। विद्यापति नगर की कांचा पंचायत में पोखर में डूबने से संजय शाह और रोसड़ा के महुली में छठ घाट पोखर में डूबने से अमित कुमार की मौत हो गई है। तो बिहार में लोक आस्था के महापर्व के छठ के इन चार दिनों में 40 लोगों की मौत हुई है। पुलिस और प्रशासन की तरफ से इस बार चाक चौबंद इंतजाम किए गए थे, लेकिन बावजूद इसके कई घाटों पर लोगों के डूबने की घटनाएं सामने आई हैं और सबके पीछे की जो मूल वजह है वो ये कि लोगों ने बैरिकेटिंग के पार जाने की कोशिश की, जिसकी वजह से गहरे पानी में जाने की वजह से इन लोगों ने अपनी जान गंवाई है। ऐसे में कभी भी नदी में या फिर इस तरह के जलाशय में स्नान करने के दौरान जो खतर खतरनाक निशान लगाए गए हों उसको पार करने की कोशिश कभी ना करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।